नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel creative hardware and scientist. और मैं थोड़ी देर पहले ये SMPS का वीडियो भी डाल दिया हूँ और अभी मैं इस लॉजिक कार्ड के बारे में आपको समझाऊंगा। और भी 2, 3, 4 लॉजिक कार्ड मेरे पास अभी भी मौजूद है, तो इसके बारे में भी मैं समझाऊंगा। सो गाइज, आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा का पूरा देखिए और सीखिए, क्योंकि आप लोगों को सीखना है। तो गाइज, मैं इसका जो लॉजिक कार्ड है उसे ओपन करके आपको दिखाता हूँ, तो थोड़ी देर आप वेट कीजिए। तो मैं ओपन कर दिया इसका लॉजिक कार्ड। देखिए यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स है, कुछ आईसी वगैरह है, तो मैं इसको धीरे धीरे आपको समझाऊंगा। तो इसमें <clears throat> main जो लॉजिक कार्ड होता है वो बेसिक जो कंपोनेंट होता है, जो कनेक्टर होता है। देखिए, एक तो होता है डिस्प्ले का कनेक्टर और दूसरा होता है वीजीए कनेक्टर। ये जो मेन चीज होता है ये सब कनेक्टर में रहता है, ये सबको मालूम है। और एक रहता है पावर का कनेक्टर, मतलब पावर केबल कनेक्शन, और एक रहता है फ्रंट पैनल कनेक्शन। ये देखिए फ्रंट के पैनल कनेक्शन है, और जो कि इस मॉनिटर में इधर आया है, और इधर से एक कनेक्शन है जो कि ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, ये सब बहुत बहुत कुछ जो चीज है वो सब कंट्रोल करने के लिए ये कनेक्टर है। तो हर एक मॉडल में अलग अलग होता है, लेकिन ये सब कनेक्टर कंपलसरी है कनेक्शन। ओके, तो इसमें क्या क्या रहते हैं, इसमें कुछ कैपेसिटर रहता है, कुछ आईसी रहता है, कुछ रेगुलेटर रहता है इसमें, और 2-3 डायोड रहता है, और कुछ SMD parts particles इसमें रहता है। तो इसमें जो मेनली वोल्टेज आता है, इसमें आता है 5 वोल्ट से ये बोर्ड चालू होता है, लेकिन कुछ मॉडल में आपको दिखने को मिलेगा 12 वोल्ट भी आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि उसका जो मतलब वो नया वाला जो मॉडल आता है उसमें ऐसा प्रॉब्लम, ऐसा सिचुएशन होता है। जैसे कि ये जो मॉडल है इसमें आपका 12 वोल्ट का कनेक्शन, ये येलो का 12 है, क्योंकि देखिए ये जो है नॉर्मल जो लैपटॉप में डिस्प्ले लगता है वो वाला lcd इसमें, मतलब एलईडी इसमें लगता है, तो इसमें ये कनेक्शन से उसमें जाता है, और उसमें पावर बैकलाइट के लिए अलग से कुछ कनेक्शन नहीं होता है। तो इसमें 12 वोल्ट इधर से डायरेक्टली जाता है, 1, 2 और 3 नंबर पिन के साथ डायरेक्टली 12 वोल्ट जाता है। तो इसके लिए गाइस दिया जाता है इसमें 12 वोल्ट, लेकिन 5 वोल्ट में चलता है ये लॉजिक कार्ड। ओके, और एक बोर्ड है मेरे पास, इधर भी सेम ही चीज है। देखिए इधर भी ये भी एक है जो कि नॉर्मली lcd जो लैपटॉप में मतलब एलईडी जो बोलते हैं हम लोग, उसका बैकलाइट एलईडी से जलता है, तो उसे हम एलईडी कहेंगे। तो उसमें हमका 1, 2 और 3 में डायरेक्ट पावर सप्लाई मिलता है इसी कनेक्टर से। तो इसमें पावर सप्लाई देने के लिए इसमें 12 वोल्ट देना जरूरी है, तो ये कंपलसरी है। तो 12 वोल्ट को छोड़िए, 5 वोल्ट में चलता है ये हम लोगों का लॉजिक कार्ड। तो लॉजिक कार्ड में बेसिकली क्या होता है, इसमें हम लोग अगर वीजीए केबल इंसर्ट करते हैं तो इसमें से जाता है रेड ग्रीन ब्लू RGB, और जाता है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सिंक। तो ये पांच कनेक्शन, सॉरी दो मैं बोल दिया था, पांच कनेक्शन आपको कंपलसरी है, तो ये पांच कनेक्शन जाना जरूरी है। तो अगर इसमें से रेड ग्रीन ब्लू इसमें से कोई भी अगर कनेक्शन मिसिंग है तो आपका VGA का जो आउटपुट है ये डिस्प्ले कनेक्टर से जा रहा है, तो उसमें आपका मिसिंग दिखाई देगा। तो पैनल का बात तो बाद में समझाएंगे, लेकिन पहले आप lozic card को समझ लीजिए बहुत आसानी से, ठीक है। तो इसमें RGB red green blue तीनों कनेक्शन आपको सही जाना चाहिए। तो कुछ मॉडल में ऐसे ट्रांजिस्टर जैसा 3 पिन वाला जो कंपोनेंट्स होते हैं, देखिए इधर 3 पिन वाला कुछ 3 कंपोनेंट्स है तो इसमें से जा रहा है, लेकिन इधर से मैं निकाल दिया था ये VGA connector, देखिए VGA pin का कनेक्टर मैं निकाल के बेच दिया था। लेकिन इधर देखिए 6 पिन का 2 SMD चीज लगा हुई है, 2 IC है, ठीक है, या फिर रेगुलेटर हो सकता है, मतलब ये पर ये 2 IC है यहाँ पे। तो ये IC में से आपका रेड ग्रीन ब्लू सब फिल्टर होके जा रहा है, और हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सिंक इधर फिल्टर होके जा रहा है ये मेन IC में। तो कुछ मॉडल में ऐसा इसका बायोस अलग से रहता है जो कि विनबॉन्ड का या फिर दूसरी कंपनी का होता है। तो इधर ये जो बीच वाला IC है ये है आपका विनबॉन्ड का, तो ये इसका बायोस मतलब इसका बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो कंट्रोल होता है तो इसकी ये इस IC से कंट्रोल होता है। और डिस्प्ले जो मेनली आता है तो इसमें से आता है। और यहाँ पे देखिए 2 रेगुलेटर मौजूद है, यहाँ पे आपको 1117 जैसा कुछ रेगुलेटर दिखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे भी 1117 आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला राइट साइड वाला, लेकिन इधर दूसरी नंबर का है, लेकिन सेम कैटेगरी का है। तो ये भी 2 रेगुलेटर है। तो ये रेगुलेटर सप्लाई जो दे रहा है ये मेन IC में सप्लाई दे रहा है। तो इसमें क्या होता है कि ये रेगुलेटर अगर खराब होते, रेगुलेटर कई बार खराब होते, तो इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। तो रेगुलेटर अगर खराब होते तभी ये IC नहीं चलेगा और आपका सिस्टम मतलब मॉनिटर का सिस्टम ऑन नहीं होगा। और अगर डिस्प्ले में कोई कलर का दिक्कत हो रहा है तो ये 2 IC या फिर इसमें देखिए कुछ SMD transistor जैसा 3 पिन वाला कुछ लगा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं VGA के साथ ये कनेक्टेड है, तो ये भी खराब होते तो इसे हम चेंज कर सकते हैं बहुत आसानी से। ये मार्केट में भी मिलता है, 30 से 40 रुपए में ये जो IC है ये मिलता है, ठीक है। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल भाई। और मैं अभी ये ऐसे कैसे कई बार काम कर चुका हूँ, ये 2 IC change कर चुका हूँ। और ये जो मेन बायोस है इसे आपको प्रोग्राम रीप्रोग्राम करना पड़ता है कई बार, क्योंकि ये उड़ जाता है। लेकिन कुछ मॉडल में ऐसा होता है कि उसमें बायोस अलग से नहीं होता है, उसकी सिस्टम IC में आपका डायरेक्टली उसका प्रोग्राम रहते हैं। और एक बात, जो डीम और ऑफ ऑन का कनेक्शन था, मैं इधर दिखा रहा था कि पावर कनेक्टर में वो जाते हैं, लेकिन इधर नहीं जा रहा है, इधर सिर्फ जा रहा है आपका 5 वोल्ट 12 वोल्ट और नेगेटिव मतलब ग्राउंड जा रहा है, क्योंकि इसका डीम और ऑफ ऑन जो होते हैं वो इसमें मान लीजिए कि इसमें हो रहा है तो इसमें ये आपका CFL converter मतलब इन्वर्टर सेक्शन और फिर आपका ये बैकलाइट सेक्शन में काम कर रहा है। लेकिन इसका जो बैकलाइट होता है ये LCD connector से आउटपुट मिलता है, तो ये कंट्रोल करता है आपका ये मेन IC। तो ये मेन IC directly control नहीं करता, इसके लिए सब IC भी होता है, तो उसे भी आपको ढूंढना पड़ता है। वो कैसे ढूंढेंगे ये बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन अगर आप काम करना चाहते हैं तो उतना डिफिकल्ट नहीं है। अगर आप आसानी से चेक करें तो देखिए इसमें कुछ SMD दिखेगा। यहाँ पे जो आपका मेन वोल्ट इधर इनपुट हो रहा है 1 2 3 नंबर पिन में, तो उधर एक आपका मोस्फेट दिखेगा। मोस्फेट मतलब या फिर NPN transistor दिखेगा या फिर PNP transistor दिखेगा जो कि 3 पिन का हो सकता है, या फिर कुछ 8 पिन का IC भी होता है कुछ मॉडल में। लेकिन यहाँ पे आपको देख सकते हैं, आप यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे 3 पिन का SMD है, तो इसमें से ये कंट्रोल हो रहा था। ये खराब होने के बाद आपका बैकलाइट नहीं जाएंगे या फिर ऑफ नहीं होंगे या फिर डायरेक्टली ऑन होके रहेंगे, ठीक है। तो ये ऐसा प्रॉब्लम, ऐसा मसला आ सकता है। तो उसकी ऐसे सिचुएशन में आपको ऐसे SMD को चेक करना होता है जहाँ पे ये 12 वोल्ट का जो हाई पावर वोल्टेज है, इसमें 5 वोल्ट में तो ये सेक्शन चलता है, टोटल बोर्ड जो है लॉजिक कार्ड का ये चलता है, मतलब डिस्प्ले का जो बोर्ड है मॉनिटर में तो वो चलता है 5 वोल्ट में, लेकिन 5 वोल्ट पूरा नहीं जाता है, 1.8 वोल्ट, ठीक है, और 3.3 वोल्ट इसमें जाते हैं, लेकिन 5 वोल्ट इसमें दिया जाता है सप्लाई, ठीक है, तो उसकी वजह से चलता है। लेकिन 12 वोल्ट देता है इसलिए क्योंकि उसमें आपको चलाना है डिस्प्ले का बैकलाइट, तो इसीलिए दिया जाता है 12 वोल्ट। तो उसको कंट्रोल करने के लिए एक SMD और ये मेन IC भी जरूरत है, तो इसकी मदद से ये सब कंट्रोल होता है। तो ये भी मतलब आपको देखने का चीज है कि आप अगर ये इसमें देखे एक प्रॉब्लम की बैकलाइट नहीं आ रहा है, तो उसमें अगर आपका पैनल सही है तब भी अगर नहीं आ रहा है तो तब आपका ये SMD को चेक करना होता है, या फिर इस IC में कुछ कनेक्शन में गड़बड़ हो गया है, थोड़ा SMD वगैरह खराब हो गए, तो तब भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। ओके, और दूसरी बात, अगर ये आपका लॉजिक कार्ड ऑन नहीं हो रहा है तो मतलब इसमें पावर सप्लाई बराबर आ रहा है तब अगर ऑन नहीं हो रहा है तो तब आपका रेगुलेटर खराब हो सकता है, या तो फिर आपका ये जो यहाँ पे क्रिस्टल लगा होता है तो ये क्रिस्टल खराब होता है। देखिए जो 15.6 का मॉनिटर होता है उसमें 14 पॉइंट का जो क्रिस्टल होता है, ये वाला क्रिस्टल 14.239 या फिर दूसरा कुछ मॉडल का ये 14 पॉइंट, मैं देख के आपको बता रहा हूँ, 14.318 का क्रिस्टल यहाँ पे लगा हुआ है, पर मुश्किल से आपको नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो ये खराब होने के बाद आपको ये चालू नहीं होगा या फिर डिस्प्ले नहीं आएंगे। ओके, और जो हाई रेजोल्यूशन वाला मतलब 18.5 का होते हैं तो उसमें 25 पॉइंट का आपका क्रिस्टल मिल सकता है। मतलब ये क्रिस्टल ऑसिलेटर अगर खराब हो जाती है तो तब भी आपका डिस्प्ले नहीं आएंगे या फिर ऑन नहीं होंगे इसका सिस्टम, ठीक है। कुछ मॉडल में अलग अलग है, लेकिन मैक्सिमम मॉडल में ये क्रिस्टल ओपन करने के बाद ये सिस्टम ऑन ही नहीं होता है, ठीक है। और होता है एक front panel connection, power connection, जो स्विच कनेक्शन होता है इधर से होता है। और इधर देखिए आप, इधर से ये नॉर्मल तार से कनेक्शन किया गया है, ये फ्रंट पैनल कनेक्शन मतलब यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो ये कनेक्शन कभी खराब नहीं होते मैक्सिमम टाइम। लेकिन इसका स्विच में बहुत मसला हो जाते हैं कि इसमें स्विच में शॉर्ट होने की वजह से ये ऑन तो होते हैं पर ऑटोमेटिकली कुछ काम करते हैं, या फिर आपका ये स्टैंड भी नहीं होते, ये ऑफ ऑन ऑफ ऑन होते हैं, तो वो तब भी आपको ये फ्रंट पैनल को कई बार चेक करना पड़ता है। तो उसमें अगर कुछ स्विच में शॉर्टिंग अगर निकले तो उसे आपको शॉर्ट आउट करना होता है, ठीक है। तो ये बहुत आसान तरीका है और मैं भी बहुत ही सिंपल तरीके से बताया। अगर इससे भी आपको एडवांस जानना है तो आप मेरे को कमेंट्स कीजिए और कमेंट्स में जरूर लिखिए कि इससे भी आपको एडवांस जानना है, तो मैं डायग्राम लेके बैठूंगा और डायग्राम लेके आपको एक एक करके समझाऊंगा, हर एक पार्टिकल्स को, हर एक कंपोनेंट्स को आपको समझाऊंगा, ठीक है। लेकिन इतना कुछ खराब नहीं होते मैक्सिमम। देखिए 80% लैपटॉप ये LCD monitor का ये lozic card खराब नहीं होते, सिर्फ और सिर्फ SMPS का खराब ही होते है इसमें। तो इसीलिए मैं lozic card में इतना ध्यान नहीं दिया आप लोगों के लिए। पर अगर आप लोगों को जानना है इससे ज्यादा तो आप मतलब इसमें अगर मेरे को 100 से भी ज्यादा कमेंट्स मिले 3 महीने में तो मैं इसका दूसरा पार्ट बनाऊंगा, अगर नहीं मिले तो नहीं बनाऊंगा, ओके। मतलब 100 से भी ज्यादा कमेंट्स मिलेंगे तो अगर मतलब दूसरा वीडियो इसका एडवांस अगर बनाना चाहिए तो मैं इसका डायग्राम लेकर बैठूंगा और एक एक करके बनाऊंगा। और एक चीज मैं बता देता हूँ फिर से, जो SMPS का मैं पहला वाला वीडियो डाला हूँ उसके लिए मैं ये सिर्फ ये SR का मॉनिटर का डाला हूँ और दूसरा मॉनिटर बहुत सारा मॉनिटर ऐसे होते हैं तो वो सब मॉनिटर का SMPS का डायग्राम और इसे कैसे चेक किया जाता है तो सब एक ही चीज है, पर मैं दोबारा समझाऊंगा। तो ये LCD monitor का SMPS का वीडियो लगभग आपको 10 से 12 मिल सकता है, तो इसके लिए सॉरी। और जिसको जानना है और जिसको देखना है तो देखिए। सो गाइस, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको इस वीडियो को अच्छा लगा है तो भाई जरूर कमेंट्स करें, कमेंट्स करें, कमेंट्स करें। So guys thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।